हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो बच्चों स्वागत है आप सब लोगों का Sterling Education के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। बच्चों आज के लेक्चर में अपन स्टार्ट करेंगे pipesandcisterns के टॉपिक के साथ। इस टॉपिक को करने से पहले और बच्चों इसके क्वेश्चंस करने से पहले अपन इसके basic concepts के बारे में जानेंगे कि किस तरीके से अप्रोच होती है, किस तरीके से फॉर्मुलेज का यूज़ होता है, किस तरीके से क्वेश्चंस को किया जाता है, और फिर बहुत ही एक अच्छे अप्रोच के साथ अपन अप्रोच, अ, प्रोसीड करेंगे इस चैप्टर के साथ। चलिए तो स्टार्ट करते हैं अपन आज की क्लास के साथ। लेकिन देखो उससे पहले अपन फॉर्मुलेज के बारे में जैसे मैंने बताया अपन देख लेते हैं। देखो बच्चों बेसिकली Pipes वाले चैप्टर के अंदर अपना होता क्या है, अपने पास ये होता है कि एक टैंक को फिल करना होता है, ठीक है, जिसको अपन टैंक भी कहते हैं या सिस्टर्न भी कहते हैं। अब डेफिनेटली इसको जब फिल करते हैं तो एक पाइप होती है जिसको अपन कहते हैं इनलेट, और एक पाइप होती है जो इसको एम्प्टी करती है उसको अपन कहते हैं आउटलेट, ठीक है। ये याद रखेगा, आउटलेट या जो लीक होता है वो हमेशा एम्प्टी करता है और जो इनलेट है वो हमेशा उस टैंक को क्या करता है, फिल करता है, ठीक है। जो वर्क डन होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है इनलेट का और नेगेटिव होता है आउटलेट का, ठीक है बच्चों, ये चीज होती है। लेकिन अभी वर्क डन क्या है या अमाउंट ऑफ वर्क डन क्या है, तो देखिए बेसिकली क्या होता है, आप सपोज करिए कोई एक अपने पास 10 लीटर का टैंक है, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, कोई एक 10 लीटर का टैंक है, उस 10 लीटर को टैंक में एक पाइप जो है वो 4 लीटर अपना बेसिकली फिल कर रही है, ठीक है, 4 लीटर पर आवर के हिसाब से फिल कर रही है, ठीक है। तो ये बेसिकली बच्चों क्या हो गया, इनलेट हो गया। अब इसकी जब आप वैल्यू लोगे तो बच्चों पॉजिटिव लोगे, और एक हो गया आउटलेट, ठीक है, जो उसमें से उस पाइप में से पानी को बाहर निकालती है, तो वो हो गया माइनस का 6 लीटर पर आवर, अपन ने अज्यूम कर लिया। तो बच्चों यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस का 6 लीटर पर आवर जो है वो एक तरीके से आउटलेट का वर्क करेगा, प्लस का फोर ली-, 4 लीटर पर आवर जो इनलेट का वर्क करेगा। मतलब 4 लीटर वो टैंक को फिल करता है एक घंटे के अंदर, उतनी ही देर में 6 लीटर वो टैंक एम्प्टी हो जाता है, मतलब माइनस का 2 वैल्यू हो जाएगी। माइनस का 2 मतलब भाई देखो 4 लीटर फिल हो रहा है, 6 लीटर एम्प्टी हो रहा है, तो इसका मतलब माइनस का 2 लीटर हो गया। माइनस का 2 लीटर मतलब कि टैंक कभी भी फिल हो ही नहीं सकता, टैंक हमेशा आपका क्या होगा, एम्प्टी ही इसके अंदर होगा, ठीक है। तो बेसिकली इसके अंदर बच्चों होता क्या है, अपन दो चीजें लिखते हैं, inlet minus outlet is equals to positive and inlet minus outlet is equals to negative. अगर देखो बच्चों इनलेट माइनस आउटलेट, भाई इनलेट भी काम कर रही है आउटलेट भी काम कर रही है, इनलेट की वैल्यू अगर माइनस आउटलेट की वैल्यू करोगे, अगर वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, वो सिर्फ तभी पॉसिबल हो सकता है बच्चों जब inlet is greater than outlet हो, तो इसका मतलब टैंक हमेशा फाइनली क्या होता है, फिल होता है, ठीक है। और इनलेट माइनस आउटलेट नेगेटिव सिर्फ तभी होता है बच्चों जब इनलेट लेस देन होता है आउटलेट, और इस केस में टैंक हमेशा क्या होता है, अपना एम्प्टी होता है, ठीक है।
अब बात आती है कि भाई ये इनलेट और आउटलेट के अंदर ये तो मैंने आपको एक एग्जांपल दे दिया, लेकिन अब मेन बात होती है कि ये अपन निकालेंगे कैसे। एग्जांपल तो मैं ये मैंने वैल्यू अज्यूम कर ली, लेकिन अपने को कहाँ पर दे रखा होगा कि भाई अपने को इतना लीटर वो फिल कर रहा है, इतना एम्प्टी कर रहा है, ये कैसे दे रखा होगा। क्वेश्चंस में अपने को जो दे रखा होगा वो सिर्फ उसका टाइम दे रखा होगा, भाई इतने टाइम के अंदर फिल करता है, इतने टाइम में एम्प्टी करता है, ठीक है। तो इसके लिए अपन बच्चों क्या करेंगे, देखो अपन थोड़ा सा चीजों को समझते हैं। एक टाइम एंड वर्क के फॉर्मूले पर आएँगे, क्योंकि ये जो चैप्टर है बेसिकली टाइम एंड वर्क का ही एक एप्लीकेशन है। तो इसमें एक बेसिक सा फॉर्मूला आपका टाइम एंड वर्क का लगता है, amount of work done in 1 hour या 1 minute is equals to total work या total capacity of tank divided by number of hours, ठीक है, नंबर ऑफ आवर्स लगेगा इसके। अब देखो ये चीज क्या है बच्चों, amount of work done in 1 hour. Basically जो ये चीज मैंने आपको अजम्पशन लिया ना वैल्यू, ये यही चीज है। अब ये तो एग्जांपल है तो मैंने एक वैल्यू ले ली, ऐसे अज्यूम कर लिया, लेकिन वहाँ पर आपको दे नहीं रखा होगा, वहाँ पर आपको बच्चों सिर्फ ये वैल्यू दे रखी होगी, ठीक है। तो सपोज करिए कि मान लो आपको कोई दो वैल्यूज दे रखी है कि एक टैंक जो है वो फिल करता है 10 मिनट्स में, दूसरा फिल करता है 15 मिनट्स में, तो टोटल कैपेसिटी अपन क्या करेंगे बच्चों, 10 और 15 का एलसीएम ले लेंगे। 10 और 15 का एलसीएम कितना हो जाता है 30, और ठीक है अब देखो 30 हो जाएगा तो 30 ये आपका आ गया 30, 30 की वैल्यू ये हो गई। टोटल टी डब्ल्यू का मतलब है टोटल वर्क, या इसे आप टोटल कैपेसिटी भी कह सकते हो टैंक की, जो ये चीज को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। अब उसके बाद number of hours, number of hours तो 30 डिवाइडेड बाय 10 तो कितना हो जाएगा 3। इसका मतलब ये 3 यूनिट्स पर आवर के हिसाब से टैंक को फिल करता है। और अगर एम्प्टी, सॉरी इनलेट है तो प्लस कर दो, आउटलेट है तो नेगेटिव कर दो। और सेम 30 डिवाइडेड बाय 15 तो ये कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। तो ये 3 प्लस 2 कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। और अगर मान लो ये आउटलेट है, फॉर एग्जाम्पल ये आउटलेट है, तो इसे आप नेगेटिव कर दो तो ये हो जाएगा 3 माइनस टू, तो यानी 1 यूनिट हो जाएगा। 1 यूनिट का मतलब 3 यूनिट फिल हो रहा है, 2 यूनिट एम्प्टी हो रहा है, तो इसका मतलब रिजल्टेंट वैल्यू कितनी हुई प्लस का 1। अब प्लस का 1 है, रिजल्टेंट वैल्यू प्लस है, तो इसका मतलब यहाँ पर जो अपना inlet minus outlet is equal to positive value आई थी, इसका मतलब टैंक अपना क्या होता है इसके अंदर फिल होता है, ठीक है बच्चों। ये तो देखो एक एग्जाम्पल था जो मैंने एक रफ एग्जाम्पल लेके आप लोगों को समझाया। अब अपन क्वेश्चन से प्रोसीड करते हैं, आप लोगों को क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा। इसमें एक ये कॉन्सेप्ट होता है और एक एफिशिएंसी का कॉन्सेप्ट होता है, इससे ज्यादा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है इसके अंदर, बस different different variety of question है वो भी अपन करते जाते हैं, आप लोगों को समझ में आ जाएँगी चीजें, ठीक है बच्चों। I hope आप लोगों को चीज क्लियर हो रही है। अब देखो अपन एग्जाम फर्स्ट क्वेश्चन से आते हैं आज के, आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखो। A pipe can fill a tank in 16 minutes and another pipe Q can empty the whole tank in 32 minutes. If both P and Q are opened simultaneously, then the time taken to fill the tank is. देखिए एक पाइप है इसके अंदर P जो 16 मिनट में टैंक को बच्चों फिल करती है, और Q जो है वो 32 मिनट्स में टैंक को एम्प्टी करती है। देखो यहाँ पर लिखा है एम्प्टी द टैंक और ये लिखा है फिल द टैंक. इसका मतलब ये जो है ये अपने पास क्या है, इनलेट है और ये अपने पास क्या है बच्चों, आउटलेट है। ठीक है, तो अब देखिए इसके अंदर अपना टोटल कैपेसिटी कितना हो जाएगा, 16 और 32 का एलसीएम बच्चों यहाँ पर 32 हो जाएगा। 32 डिवाइडेड बाय 16 प्लस का 2, 32 डिवाइडेड बाय 32 माइनस का 1 हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। अब हमेशा ध्यान रखना नंबर, अ, जो आपका ऐड किया जाता है ना वो हमेशा ये किया जाएगा। टाइम को बच्चों कभी भी टाइम एंड वर्क के अंदर, इन pipesandcisterns के अंदर जो ये आवर्स होते हैं मिनट्स के अंदर या डेज के अंदर वैल्यू, उनको कभी भी ऐड या सब्ट्रैक्ट मत करना। ठीक है, ये कभी भी नहीं होता। जो भी ऐड हो या सब्ट्रैक्ट होगा वो बच्चों यही वैल्यू आपकी होगी, amount of work done in 1 hour, यही वैल्यू ऐड या सब्ट्रैक्ट होती है, ये कभी भी ऐड और सब्ट्रैक्ट नहीं होती, ये चीज का आप लोग ध्यान रखें। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दोनों एक साथ काम कर रहे हैं। If both P and Q are open simultaneously, simultaneously का मतलब बच्चों एक साथ ओपन किया जाता है, तो टू माइनस वन वन, और उसके बाद आपको क्या बताना है, टोटल टाइम। तो टोटल टाइम देखो बच्चों 32 मिनट्स और एक यूनिट वो फिल करता है। ठीक है, 32 यूनिट्स है, एक यूनिट वो फिल करता है, तो इसका मतलब इसको कितना टाइम लगेगा, 32 मिनट्स। और ये चीज मैंने क्यों किया, total time is equal to this, ये देखो यहाँ पर बच्चों मुझे टोटल वर्क दे रखा है 32, नंबर ऑफ आवर्स जब फाइंड आउट करना तो मैं इसको इधर ले जाऊंगा, अमाउंट ऑफ वर्क को इधर ले जाऊंगा। तो बेसिकली मेरे पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, number of hours is equal to total capacity divided by amount. तो ये फॉर्मूला बन जाएगा। तो देखो यहाँ पर जो टोटल कैपेसिटी है वो 32 है, अमाउंट ऑफ वर्क जो रिजल्टेंट का है वो कितना है, 1 आ जाएगा। तो मेरे पास नंबर ऑफ आवर्स आ जाएगा कितना, 32 मिनट्स। तो मेरे पास आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, 32 मिनट्स हो जाएगा। अगर दोनों फिल करते हैं तो दोनों प्लस होते, दोनों एम्प्टी करते तो दोनों नेगेटिव होते। ठीक है, एक फिल कर रहा है एक एम्प्टी कर रहा है तो एक प्लस एक माइनस हो जाएगा, डिपेंडिंग उनका क्या नेचर है। ठीक है बच्चों, क्लियर है। तो इस टाइप से क्वेश्चंस को अपन प्रोसीड करते हैं। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आपको और बेटर चीज समझ में आ जाएगी। अब देखिए बच्चों यहां पर दे रखा है pipe X can fill a tank या cistern thrice as fast as another pipe Y and the pipe Y is thrice as fast as pipe Z. If X Y Z together fill the tank in 10 minutes then the time taken by the X to fill the tank in. ठीक है, देखिए बच्चों यहां पर तीन pipes हैं, X, Y और Z। ठीक है, पाइप X भी जो है वो फिल कर रही है, Y जो है आ, वो भी आपका फिल कर रही है, Y आपका Z भी जो है वो भी फिल कर रही है। देखो X Y Z together can fill the tank, यानी तीनों इसके अंदर इनलेट्स है तो तीनों की जो एफिशिएंसी होगी या अमाउंट ऑफ वर्क होगा वो पॉजिटिव होगा। अब देखो यहाँ पर क्या होता है बच्चों, अमाउंट ऑफ वर्क, अगर मैंने ये मान लिया x को कंपेयर किया y से, y को कंपेयर किया z से, ठीक है, तो मैं z के अमाउंट ऑफ वर्क को वन मान लेता हूँ, ये मान लेता हूँ कि ये एक यूनिट में फिल करेगा, क्योंकि यहाँ पर अपने को टोटल टाइम तो देखो डेफिनेटली सिर्फ इसका दे रखा है, ए बी सी का टाइम तो दे नहीं रखा, मतलब एक्स वाई जेड का टाइम तो दे नहीं रखा। तो अपन एलसीएम किसका लेंगे, अपन एलसीएम सिर्फ टाइम का लेते हैं, तो अपन यहाँ पर टाइम नहीं दे रखा तो अपन क्या करेंगे, z की वैल्यू को वन मानेंगे, क्योंकि स्टार्ट करना है एक्स जेड की वैल्यू से वाई को कंपेयर करेंगे तो अपन क्या करेंगे, ये हो जाएगा बच्चों टू और ये हो जाएगा फोर। ऐसा क्यों? आ, नहीं आ, ये आपका थ्राइस देख रखा है इसके अंदर, तो ये बच्चों हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा आपका नाइन हो जाएगा। देखो वन का थ्राइस थ्री, थ्री का थ्राइस नाइन हो जाएगा, तो ये वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तीनों बच्चों फिल करते हैं, ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, जब तीनों फिल करेंगे तो x plus y plus z ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थर्टीन यूनिट्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों, थर्टीन यूनिट्स हो जाएगा। Then the time taken by the X, ठीक है, तो बच्चों टाइम टेकन बाय एक्स के लिए पहले आपको टोटल कैपेसिटी निकालनी पड़ेगी। देखो अब मैं दोबारा उसी फॉर्मूले की तरफ आ रहा हूँ जो अपन ने किया था। देखो बच्चों अभी तक अपन ने यहाँ जब निकाला, इसको निकाला था तो ये एलएचएस में रहा था, time and number of hours नीचे रहा था। जब नंबर ऑफ आवर्स निकाला तो ये एलएचएस में आ गया, तो ये नीचे रहा। अब क्या होगा बच्चों, अपने को ये चीज निकालनी पड़ेगी, तो इन दोनों का मैं क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दूंगा। तो बेसिकली मेरे पास फॉर्मूला क्या बचेगा, total work is equals to number of hours multiply by amount of work. ठीक है बच्चों, ये चीज बचेगा। टी डब्ल्यू या टी सी एक ही बात है, टी डब्ल्यू मतलब टोटल वर्क, टी सी मतलब टोटल कैपेसिटी। ठीक है बच्चों, एक ही चीज को रिप्रेजेंट करती है। तो देखो थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन किसका है, तीनों का मिलाकर, और टेन मिनट जो है वो भी तीनों का मिलाकर ही टाइम है, तो मैं इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये बच्चों कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड एंड थर्टी यूनिट्स हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अपने से बच्चों ये पूछ किसका रहा है time, then the time taken by the X का पूछ रहा है, तो जिसका टाइम पूछ रहा है बच्चों आप क्या करोगे, टोटल वर्क को उसकी एफिशिएंसी से डिवाइड कर दो, और इसकी एफिशिएंसी एक्स की कितनी है आपकी थ्राइस है, क्योंकि देखो दे रखा है pipe X can fill a cistern thrice as fast as another pipe Y और Y thrice as fast as pipe Z, तो ये वन का थ्राइस थ्री, थ्री का थ्राइस ये। ठीक है बच्चों, तो ये वैल्यू हो जाएगी इसके अंदर। अब देखिए इसको अपन डिवाइड करते हैं तो ये आ जाएगा वन, नाइन आ जाएगा ऊपर, और उसके बाद बच्चों ये आ जाएगा अपना, इसको अपन पूरा सॉल्व करते हैं। देखिए वन थर्टी और नाइन आपका किसी भी नंबर से नहीं कट रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये हो जाएगा बच्चों आपका वन हो जाएगा नाइन बचा फोर्टी फोर थर्टी सिक्स, ठीक है, और इसके अंदर जो आपकी वैल्यू आ जाएगी 9 आ जाएगी, 36 4 आ जाएगा। ठीक है बच्चों, ये आपका वैल्यू आ जाएगी इसके अंदर। और ये जो बच्चों वैल्यू आएगी, देखिए वैल्यू ये जो आ रही है ना, एक्चुअली ये मिनट्स में आ रही है, और अपने से जो इसमें पूछा है ना इसने, ये देखो आवर्स के अंदर पूछा, तो ये डिवाइड करने से बेटर है आप पहले इसको मिनट्स में चेंज कर लो बच्चों। ठीक है, तो 130 अपॉन 9 इंटू आप इसको 60 कर लो, डिवाइडेड बाय 60 कर लो, ठीक है, इंटू वन अपॉन सिक्सटी कर लीजिए आप इसे, तो ये इससे कैंसल आउट हो जाएगा, 13 अपॉन ये आपका हो जाएगा 54 आवर्स। तो बच्चों इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। इसके अंदर बेसिकली जो अपना आंसर आ रहा है वो है नन ऑफ दीस, ठीक है, इस तरीके से वैल्यू आ जाएगी इसके अंदर। तो बच्चों मेन जो इसके अंदर कॉन्सेप्ट है वो आपकी ये वाली वैल्यू इस तरीके से अपने को करना है। जब भी एफिशिएंसी दे रखे और अपने को टाइम टोटल टाइम दे दिया हो तो उसकी टोटल एफिशिएंसी से इसके टोटल टाइम को आप मल्टीप्लाई आप कर सकते हो। ठीक है बच्चों, क्लियर है आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। देखिए बच्चों, 3 pipes A and A B C can fill a tank in 10 hours. तीनों pipes का कंबाइंड टाइम दे रखा है। After working at it together for 3 hours, after working at it together, together का मतलब है बच्चों ए बी सी तीनों ने एक साथ काम किया 3 घंटे के लिए, सी को कर दिया क्लोज, ठीक है, तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं A plus B plus C, तीनों ने बच्चों कितनी देर के लिए काम किया, 3 घंटे के लिए, और उसके बाद सी को कर दिया बच्चों क्लोज, सी को क्लोज कर दिया, इसका मतलब ए और बी ही बचे, और ए और बी जो है बच्चों उस टैंक को कितनी देर में fill, A and B can fill the remaining part in 14 hours, ठीक है, 14 आवर्स हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका टोटल वर्क या टोटल कैपेसिटी। ठीक है बच्चों, ये मेन इसके अंदर इक्वेशन बनेगी किस तरीके से आपको करना है। लेकिन अब मेन बात ये है कि ए बी सी की एफिशिएंसी अपने को नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। अपने को यहाँ पर जो दे रखा है ना टाइम किसका दे रखा है बच्चों, A plus B plus C का दे रखा है, कितना, 10 आवर्स का दे रखा है। तो अपन क्या करते हैं बच्चों, जो टोटल कैपेसिटी है ना इसको इसके बराबर मान लेते हैं, ये हो जाएगा 10 यूनिट्स। तो इससे क्या निकल के आएगा कि A plus B plus C जो है वो हो जाएगा 1 यूनिट पर आवर हो जाएगा, 1 यूनिट पर आवर हो जाएगा। ठीक है, अब देखो ए बी सी की वैल्यू आ गई, बस अपना काम खत्म। इस ए बी सी को बच्चों यहाँ पुटअप करेंगे, अगेन कह रहा हूँ यहाँ पर जो वैल्यूज पुटअप करेंगे वो आप एफिशिएंसीज की वैल्यू पुटअप करेंगे या amount of work done put up करेंगे। नॉर्मली केस में एफिशिएंसी अमाउंट ऑफ वर्क के बराबर होता है बहुत सारे क्वेश्चंस में, बट कुछ क्वेश्चंस में अलग होता है, वो अपन बाद में देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर 1 की वैल्यू को आप पुटअप कर दोगे, 1 इंटू थ्री प्लस और टोटल वर्क बच्चों आपने यहाँ कितना माना था, टेन माना था, तो यहाँ टेन की वैल्यू आप लिख दीजिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री, उधर जाएगा सेवन, तो A plus B is equals to seven by four, ठीक है बच्चों, ये चीज हो जाएगा। अब वो बोल रहा है how much time was taken by the C to fill the tank. तो देखिए बच्चों इसके अंदर अब ये बोल रहा है A and B can fill the remaining part in fourteen hours, ठीक है। तो ये चीज हो जाएगा इसके अंदर, और ए प्लस बी की वैल्यू सेवन बाय फोर आ जाएगा, और अब इसके अंदर बच्चों देखिए यहाँ पर जो अपने पास वैल्यू आ रही है वो आ रही है सेवन, सेवन बाय फोर हो जाएगी, और टोटल वर्क अपन ने यहाँ पर टेन लिया है, ठीक है, और क्योंकि ये भी आपका टेन ही था इसलिए अपन इसको सेम ले लेते हैं। यहाँ पर अपने थोड़ी सी, हाँ सॉरी बच्चों ये गड़बड़ हो गई, यहाँ ये फोर्टीन आएगा, तभी मैं सोचूं कि ये किस तरीके से, क्योंकि ये वैल्यू बच्चों कभी भी ग्रेटर देन वन नहीं आ सकती, ठीक है। यहाँ पर फोर्टीन एक्चुअली दे रखा था, मैंने यहाँ फोर्टीन लिखा था, बट यहाँ मैंने गलती से बाय मिस्टेक फोर लिख दिया था, तो ये हो जाएगा सेवन बाय फोर्टीन, तो वन बाय टू हो जाएगी ए प्लस बी की वैल्यू, ठीक है, क्लियर है। तो ए प्लस बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन बाय टू, यानी हाफ हो जाएगी। अब देखो ए प्लस बी की वैल्यू हाफ है, A plus B plus C की वैल्यू कितनी है वन, इसमें से अगर मैं ये चीज माइनस करूंगा तो सी की वैल्यू मेरे को कितनी मिलेगी, वो भी बच्चों हाफ ही मिलेगी, क्योंकि ए प्लस बी की वैल्यू हाफ पुटअप करोगे उधर जाएगा, सी की वैल्यू हाफ हो जाएगी। मैंने सी की क्यों निकाली मुझे, क्योंकि टाइम जो पूछ रहा है वो किसका पूछ रहा है, सी का पूछ रहा है। तो टाइम टेकन बाय सी बच्चों कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा ten units divided by one by two, तो ये हो जाएगा अपने पास ट्वेंटी आवर्स, ठीक है। ये मैंने गलती से इसको बच्चों, अ, फोर्टीन को फोर लिख दिया था, इस वजह से वैल्यू थोड़ा, अ, दिक्कत हो गई थी, ठीक है। बाकी ये वैल्यू हाफ आ जाएगी। ये चीज़ आप ध्यान रखना, सेवन बाय फोर बच्चों इसलिए नहीं आ सकता क्योंकि A plus B plus C खुद मिलाकर वन यूनिट भर रहे हैं, तो A plus B plus C seven by four नहीं हो सकता, वो भी तब जब ए बी सी तीनों अपने टैंक को फिल कर रहे हैं, तो वो पॉसिबल ही नहीं है। तो आप वहीं से समझ सकते हो कि कहीं ना कहीं कुछ लिखने में या कैलकुलेशन मिस्टेक आपने कर दी है। I hope बच्चों ये चीज़ क्लियर है किस तरह से अपने को क्वेश्चन करना है। देखो क्या होता है, हर अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस में, अ, कॉन्सेप्ट वही लगता है, लेकिन एक करने का तरीका अलग हो जाता है। कभी-कभी एफिशिएंसीज दे रखी होती है, एफिशिएंसीज को टोटल टाइम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो भी आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। कभी-कभी टाइम दे रखा है अलग-अलग तो उन सबका एलसीएम ले लो, और कभी-कभी टोटल टाइम दे रखा है इस टाइप से इक्वेशन बन रही है तो आप टोटल टाइम को ही ये वैल्यू ले सकते हो। अब यहाँ पर बात आती है बच्चों कि क्या टेन लेना जरूरी है, नहीं, आप टेन का कोई भी मल्टीपल ले सकते हो, ट्वेंटी भी ले सकते हो, थर्टी भी ले सकते हो, फोर्टी भी ले सकते हो, आंसर सबसे आएगा। लेकिन नॉर्मली केस में अपन क्या करते हैं, टेन है तो इसको भी टेन लिख लेते हैं एक जनरल केस के अंदर, तो जिससे अपने को ज्यादा सोचना नहीं पड़ता, ठीक है बच्चों। I hope आप लोगों को चीज क्लियर हो रही है, ठीक है। और अगर बच्चों लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप लोग इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं।
Pipe A and B can fill a tank in 10 hours and 15 hours while the pipe C can empty the full hours in 18 hours. देखिए A जो है फिल करता है 10 में, B करता है 15 में, C करता है 18 आवर्स के अंदर। तो देखिए पहले अपन यहाँ पर टोटल वर्क निकाल लेते हैं, इसका 10 आवर्स, B का दे रखा है बच्चों 15 आवर्स और C का दे रखा है 18 आवर्स, ठीक है। तो टोटल कैपेसिटी हो जाएगा बच्चों यहाँ पर 90, ठीक है, प्लस का 9 प्लस का 6 माइनस का 5 हो जाएगा, ठीक है। 90 डिवाइडेड बाई 18, ये माइनस इसलिए रखा क्योंकि ये आउटलेट है। अब if the pipe is open at 7 AM, pipe B at 8:30 AM, इसका मतलब 7 से साढ़े आठ घंटे बजे तक, डेढ़ घंटे में अपने पास पाइप ए ओपन रही। तो इसका मतलब टैंक टोटल कैपेसिटी तो नहीं निकालेंगे बच्चों, यहाँ लिखेंगे टैंक फिल्ड, ठीक है। देखो 9 इंटू वन पॉइंट फाइव, अब उसके बाद साढ़े आठ बजे को बी को भी ओपन कर दिया, जब बी को ओपन किया तो ए भी ओपन था, और 10 बजे किसको ओपन किया, पाइप सी को। पाइप सी से ओपन होने से पहले अपन ये देख लेते हैं टैंक कितना फिल हो रहा है। अब जब पाइप सी अभी भी बंद है 10 बजे तक, साढ़े आठ से 10 बजे तक बच्चों ये भी ओपन हो गई, इन दोनों को ओपन करेंगे तो टोटल फिल होगा 15, तो ये हो जाएगा 15 इंटू वन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी अपनी किसकी, टैंक फिल्ड की, टिल 10 AM, ठीक है बच्चों। तो ये वैल्यू हो जाएगी अपनी 9.5, तो 13.5 और ये हो जाएगा 15 प्लस ये हो जाएगा आपका 7.5 हो जाएगा, ठीक है। मैंने इसको ब्रेक करके कर लिया, आप इसको ऐड कर लें, 13 और 17 20 21, 21 प्लस 15 36 यूनिट्स। तो बच्चों 36 यूनिट जो है ये वैल्यू, मतलब ये इतना टैंक आपका फिल हो जाएगा आउट ऑफ 90 यूनिट्स, ठीक है बच्चों। अब ये जो टाइम लगा आपको, कितना टाइम लगा इसमें, 7 बजे से 10 बजे तक, मतलब 3 आवर्स का हमारे को टाइम लैप्स हो चुका है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो है ना, how much more time will be taken by all the three pipes together, ठीक है। अब 10 बजे इसको भी ओपन कर दिया, अब जब इसको भी ओपन किया बच्चों तो यहाँ 15 में से 5 हो जाएगा, इसका मतलब प्लस का 10 यूनिट्स फिल हो रहा है। लेकिन देखो रिजल्टेंट वैल्यू अभी भी प्लस की आ रही है, इसका मतलब टैंक धीरे फिल होगा लेकिन फिल होगा, एम्प्टी होना स्टार्ट नहीं होगा। कभी कभी क्या होता है ये वैल्यू इतनी बड़ी होती है, मान लो फॉर एग्जांपल ये वैल्यू माइनस का 20 होती है तो 15 माइनस 20 माइनस का 5, मतलब टैंक जितना फिल हुआ ना वहीं से एम्प्टी होना स्टार्ट हो जाएगा, उसके आगे वो फिल ही नहीं होगा, ठीक है भाई, क्योंकि जो आउटलेट पाइप है उसका पर लीटर फ्लो रेट एक तरह से आपका ज्यादा है, तो जितना वो दोनों काम कर रही है उससे ज्यादा काम तो वो अकेले खुद सिंगल कर रही है, ठीक है, तो उस केस में चीज हो जाती है। अब तो देखो अब बचा कितना है बच्चों, पहले आप ये देख लो, 90 और में से 36 जाएगा तो बच्चों कितना हो जाएगा 54, remaining part, ठीक है। तो बच्चों टाइम कितना लगेगा, ये लगेगा आपको टाइम 54 यूनिट्स को फिल करने में 10 यूनिट्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। 54 यूनिट्स बचा और 10 यूनिट्स आपको और लगेंगे बच्चों, ठीक है। तो बेसिकली ये जो आपका टाइम हो जाएगा ये आ जाएगा आपका किसके अंदर, आवर्स के अंदर आपका टाइम आ जाएगा, और प्लस का 3 आवर्स तो आपको पहले ही इसके अंदर अपना लगा है, ठीक है। तो एक तरीके से जो बच्चों अपना टोटल टाइम हो जाएगा वो ये चीज लगेगी। तो इसने ये नहीं पूछा कितने बजे तक टैंक फिल होगा, उसने सिर्फ टोटल टाइम पूछा, तो आप ये टोटल टाइम ऐड कर दीजिए बच्चों, तो ये आ जाएगा दस तीन एटी फोर अपॉन टेन, इसकी वैल्यू आपकी आ जाएगी, ठीक है बच्चों। तो ये आ जाएगा अपने पास एट, फोर बाय टेन आ जाएगा, टू बाय फाइव आ जाएगा बच्चों, तो एट आवर्स आपका थर्टी सिक्स मिनट्स ही आपका आ जाएगा, क्योंकि देखो एट की लाइन में जब अपने पास बच्चों ऑप्शन आ रहा है इसके अंदर, तो ये आ जाएगा एट टू बाय फाइव, आप इसको और कट कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर्टी टू अपॉन फाइव हो जाएगा, फोर्टी टू अपॉन फाइव हो जाएगा, एट टू बाय फाइव हो जाएगा, टू बाय फाइव को आप बच्चों निकालेंगे तो आपका आंसर इसके अंदर आ जाएगा। आप इस टू बाय फाइव को मिनट्स में कन्वर्ट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर बच्चों? ठीक है, आप लोगों को मेथड समझ में आ गया। देखो बच्चों कभी-कभी हो सकता है जब अपन यहाँ पर कोई ऑप्शंस कर रहे हैं ना, तो इन ऑप्शंस में से वो चीज़ मैच ना कर जाए, ठीक है। कभी-कभी गलत बाय मिस्टेक प्रिंट हो जाता है, लेकिन क्वेश्चन बिल्कुल सही है, ठीक है। जो अपना करने का तरीका है वो बिल्कुल सही है, आप मेन उस पर फोकस करिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर क्योंकि ये जो टू बाय फाइव है, अगर आप इसको देखो मेन क्या करते हैं, टू बाय फाइव को आवर्स में करने के लिए अपन सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये हो जाएगा बारह, बारह दो होता है बच्चों चौबीस होता है, तो यहाँ पर अपने को जो टाइम लगेगा आ, वो लगेगा आठ घंटे चौबीस मिनट। लेकिन देखो यहाँ पर वो पूछ रहा है आठ घंटे चौबीस मिनट आंसर में नहीं है बच्चों, अपना आंसर जो है वो ये वाला हो जाएगा फाइव आवर्स ट्वेंटी फोर। क्यों? देखिए वो आपसे क्या पूछ रहा है, टोटल टाइम नहीं पूछ रहा है, ये मैंने आपको टोटल टाइम बताया, वो बोल रहा है how much more time will be taken, more time, तो बच्चों मोर टाइम तो ये वाला है, ठीक है, ट्वेंटी सेवन बाय फाइव, तो वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, फाइव आवर्स ट्वेंटी फोर मिनट्स हो जाए। तो बच्चों ये एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन वाली चीज है, ये आप हमेशा पढ़ना कि वो मोर टाइम पूछ रहा है या टोटल टाइम पूछ रहा है। टोटल टाइम पूछ रहा है तो जितना टाइम पहले लग चुका है वो भी इसमें ऐड हो जाएगा, और मोर टाइम पूछ रहा है तो जो टाइम लगने के बाद जो बचा हुआ टाइम है सिर्फ वही आंसर होगा। ये कभी कभी क्या होता है, आपको ऑप्शंस में गलती करने के लिए eight our twenty four minutes भी दे देता, फाइव आवर ट्वेंटी फोर मिनट्स भी देता। अगर अपन टोटल जल्दी से पढ़ रहे होते और अपन ने टोटल टाइम पढ़ लिया तो बच्चे इसको ये मार्क कर देते, लेकिन वही चीज़ है कि ये वाला ऑप्शन जो है वो गलत है, ठीक है, और अपना सही क्या है ये वाला ऑप्शन है, क्योंकि फाइव आवर्स ट्वेंटी फोर मिनट्स वो मोर का टाइम पूछ रहा है। ठीक है बच्चों, क्लियर है आप लोगों को समझ में आ रही है सारी चीज़? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ प्रोसीड करते हैं।
हाँ देखिए बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वाले टाइप के क्वेश्चन में बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, ऑल्टरनेट वाला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, जो पी पाइप है वो 24 घंटे के अंदर फिल करता है और जो क्यू पाइप है, बी नहीं क्यू पाइप है, वो फिल करता है 16 के अंदर। और दोनों देखो, सबसे पहले तो ये देख लिया करो, पी कैन एम्प्टी, सॉरी ये एम्प्टी करती है। देखो मैंने आपको कहा ना, जरूरी नहीं हमेशा पहले आपको फिल ही दे रखा होगा, एम्प्टी दे रखा होगा। तो टोटल कैपेसिटी हो जाएगी अपनी 48, 24 एंड 16 का, तो ये माइनस का 2, ये प्लस का 3, ठीक है। ये एम्प्टी करती है, Q can fill the tank. सबसे पहली चीज तो यही देखा करो बच्चों इसमें, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब उसने बोला कि अभी तक वो क्या कर रहा था, थ्री माइनस टू कर दिया, टोटल टाइम ले लिया, लेकिन नहीं बच्चों अब ऑल्टरनेटिवली कर रहा है। ऑल्टरनेटिवली का मतलब है कि एक बार पी करेगा, एक बार क्यू करेगा, एक बार पी करेगा, एक बार क्यू करेगा, ठीक है। तो ये देखो, how many more, how many hours will require, will be required to fill the whole tank if P and Q fill alternatively doing the work, P begins on the first hour. सबसे पहली चीज इसमें ये होती है बच्चों, काम को स्टार्ट कौन कर रहा है, काम को स्टार्ट पी कर रहा है। तो बच्चों इसमें क्या होगा, पी करेगा फिर क्यू करेगा, फिर पी करेगा क्यू करेगा, पी करेगा। तो इस तरह से बच्चों एक साइकिल रिपीट होती जाती है। तो यहाँ पर आप देखो साइकिल रिपीट कितने दिन में हो रही है, ठीक है। ये 2 डेज की साइकिल है, ये फिर 2 डेज की साइकिल है, ये 2 डेज की आपकी इसके अंदर साइकिल है। इस तरह से बच्चों रिपीटेशन हो रहा है इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं दोनों का कंबाइन करता हूं तो प्लस का 1 अपने पास आता है, इसका मतलब टैंक तो बच्चों फिल हो रहा है, ये बात तो फैक्ट है, ठीक है। तो यानी 1 यूनिट फिल होता है कितने दिन के अंदर, 2 दिन के अंदर, ठीक है, 2 दिन के अंदर, या 2 दिन नहीं लेंगे बच्चों, 2 आवर्स है, ये आप ध्यान रखना कि डेज दे रखा है या आवर्स दे रखा है, ये बहुत एक छोटी सी चीज है, आवर्स दे रखा है, ठीक है, ये वाला आवर्स है, ये भी आवर्स है। तो इसका मतलब 2 घंटे के अंदर। अब वो बोल रखा है how many more how many hours will be required to fill the whole tank, ठीक है बच्चों। तो देखिए अब यहां पर क्या हो जाएगा, 1 यूनिट को लगता है बच्चों कितनी देर फिल होने में, 2 आवर्स लगता है, ठीक है। और अब यहां पर कितना पूछ रहा है हमसे, 48 अपना आंसर आया। तो बच्चों देखो फिल एन एम्प्टी टैंक, ये भी आपका 5 हो जाएगा, ठीक है बच्चों, दोनों चीजें फिल कर रही हैं, ठीक है, और ये भी हो जाएगा आपका 5 यूनिट्स। तो 5 यूनिट्स फिल हो रहा है आपका 2 आवर्स के अंदर। अब क्या 5 की टेबल में बच्चों 48 आता है? 5 की टेबल में 48 आता है। देखो क्यों ऐसा मैं कह रहा हूं, क्योंकि आप 5 को ऐड करोगे, फिर 5 को ऐड करोगे, 5 को ऐड करोगे, करते करते आप 48 तक जाओगे। 5 की टेबल में बच्चों 48 तो आता नहीं, और ऐसे कभी नहीं करना 48 डिवाइडेड बाय 5। वो बच्चों तब होता है जब दोनों एक साथ फिल कर रही हैं, ऑल्टरनेट में नहीं वो चीज यूज होती है, ठीक है। तो अपन क्या करेंगे इसके अंदर, ये देखेंगे कि यहाँ पर फाइव की टेबल में 48 कितनी बार आता है, नहीं आता, उससे छोटा नंबर देखो, उससे छोटा नंबर क्या होता है, 45 होता है। तो 45 लाने के लिए बच्चों अपन क्या करेंगे, इसके अंदर इंटू नाइन कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा 45 यूनिट्स फिल हुई कितनी देर के अंदर, 18 घंटे के अंदर, ठीक है। 45 यूनिट्स बच्चों कितनी देर में फिल हो गई, 18 घंटे के अंदर ये अपनी फिल हो गई। 18 घंटे में बच्चों फिल हुई 45 यूनिट्स। तो अब अपन क्या करेंगे, देखो अब बारी किसकी आएगी, 18 के बाद 19 आवर आएगा। 19 आवर मतलब वो बंदे ने जिसने काम स्टार्ट किया था, मतलब ऑड आवर, ठीक है। तो ये मतलब पी आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब पी जो है वो बच्चों कितना यूनिट फिल करता है, टू, और एक घंटा और लग जाएगा, तो ये हो जाएगा 19 आवर्स, ये हो जाएगा 47। अब बच्चों 47 यूनिट्स फिल हो गया कितनी देर में, 19 आवर्स के अंदर, ठीक है। और अब बच्चों बचा कितना है इसके अंदर, आ, बचा कितना है, थ्री यूनिट्स अपने को फिल करना है, ठीक है। थ्री यूनिट्स अपने को फिल करना है। तो बच्चों थ्री यूनिट्स फिल करने के लिए अब आप एक चीज देखोगे यहाँ पर क्या अपना आ रहा है। अब अपने को थ्री यूनिट से फिल करता अपने को, लेकिन फिल कितना करना है, सिर्फ वन यूनिट, क्योंकि देखो बच्चों 47 हो चुका है, 48 इसका टोटल है, ठीक है। एक बार दोबारा समझते हैं क्वेश्चन को। देखो ये भी प्लस टू है, ये भी प्लस थ्री है, दोनों ने फिल किया तो प्लस का फाइव आया बच्चों। फाइव यूनिट्स फिल हुआ दो घंटे के अंदर, ठीक है। अपन ने क्या किया, plus five plus five plus five plus five करते करते नाइन बार ऐड करेंगे। तो नाइन बार ऐड करने का कोई मतलब नहीं, आप इंटू नाइन इंटू नाइन कर दो तो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन टू ज़ा एटीन, ये बच्चों आ गया फोर्टी फाइव, ठीक है। अब देखो बारी फिर से किसकी आएगी, पी की बारी आएगी, ठीक है। किसकी बारी आएगी बच्चों, पी की बारी आ जाएगी। तो पी की बारी आई, ठीक है, पी की बारी आ जाएगी बच्चों इसके अंदर। तो पी देखो कितना फिल करता है, 24 आवर्स में फिल करता है, मतलब टू यूनिट्स हो जाएगा। तो ये आपका प्लस का टू इसलिए मैंने किया, प्लस का वन आवर हो गया। अब उसके बाद बच्चों यहाँ पर कितना हो जाएगा ये चीज देखो, प्लस का वन यूनिट फिल होगा, लेकिन यहाँ पर जो टाइम लगेगा मुझे सिर्फ वन बाय थ्री लगेगा बच्चों। टाइम कितना लगेगा, सिर्फ वन बाय थ्री लगेगा। तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, nineteen one by three hours, nineteen one by three hours हो जाएगा। इसके अंदर ऑप्शन में बच्चों ये थोड़ी सी गलती है, नाइनटीन वन बाय थ्री होगा ये ऑप्शन, ठीक है। क्योंकि देखो ये चीज जो है ना नाइनटीन तब आता बच्चों जब यहाँ पर पी की जगह क्यू होता। अगर ये क्यू होता ना तो ये 19 ऑप्शन सही था। मैंने आपको अभी बोला कि ऑप्शंस पे आप थोड़ा मत जाना, हो सकता है थोड़ी मिस्टेक हो बच्चों, लेकिन आप क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट को समझना कि मैं किस तरीके से आपको समझाया। क्योंकि अगर यही क्यू स्टार्ट करता तो देखो क्यू को स्टार्ट करता तो यहाँ तक तो बच्चों सेम होता सॉल्यूशन, लेकिन यहाँ पर अब जब क्यू स्टार्ट करेगा तो वो दोबारा नाइनटीन आवर पे काम करेगा, एटीन्थ के बाद नाइनटीन आवर में करेगा, तो क्यू बच्चों थ्री यूनिट्स को फिल करता है, तो यानी सीधा सीधा प्लस थ्री होता तो नाइनटीन आपका आंसर आ जाता। तो वही चीज मैंने आपको कहा बच्चों कि अगर यहाँ क्यू होता तो नाइनटीन आंसर आता, लेकिन पी है तो नाइनटीन वन बाय थ्री इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। आप ऑप्शंस को एक बार कंसिडर मत करना, ठीक है। आप जो सॉल्यूशन है और जिस तरीके से मैंने समझा आप उस चीज़ को देखना, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है। हमेशा ये चीज़ मैटर करता है कि काम को कौन स्टार्ट कर रहा है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है बच्चों पी स्टार्ट या पी जो है वो वन फर्स्ट आवर में काम करता है। देखो P begins on the first hour, main main ये चीज़ है बच्चों इसके अंदर, ठीक है। I hope आप लोगों को चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर है किस तरीके से ये क्वेश्चन करना है। चलिए बच्चों तो अपन आते हैं ये आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए बच्चों यहाँ पर भी इजी सा क्वेश्चन है, pipe B is two times as efficient as pipe C. तो बच्चों एफिशिएंसी ऑफ पाइप सी को आप वन कह लो, बी जो है वो टू टाइम्स एफिशिएंट है, ये टू हो जाएगा। A and B together can fill an empty tank in eight four by seven. तो time taken by A and B eight four by seven hours, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों fifty six sixty upon seven hours, ठीक है बच्चों। लेकिन ये ए और बी का टाइम है। Pipe A and C can fill the tank, A और सी कितनी देर में बच्चों फिल कर सकते हैं, ट्वेल्व आवर्स के अंदर फिल कर सकते हैं, ठीक है। A and C can fill the tank in twelve hours and A and B can fill an empty tank in eight, ठीक है, दोनों फिल करते हैं। In how many hours required by the pipe B, ठीक है, तो टाइम टेकन बाय आपसे बच्चों क्या पूछ रहा है, बी पूछ रहा है। अब आप एक चीज देखो यहाँ पर बच्चों, आपको एफिशिएंसीज या अमाउंट ऑफ वर्क किसका दे रखा है, बी और सी का। अब यहाँ पर टाइम दे रखा है ए और बी का, यहाँ पर ए और सी का, अपने पास एक ही एफिशिएंसी का, तो इससे कोई लिंक ही नहीं है कि भाई कौन किससे कितना ज्यादा एफिशिएंट है, ए बी से कम एफिशिएंट है, ज्यादा है, ए सी से ज्यादा। तो अपन क्या करेंगे, इन दोनों को माइनस कर लेते हैं, तो जिससे अपने पास जो टाइम आ जाएगा ना बच्चों, वो किसका आ जाएगा टाइम अपने पास, टाइम आ जाएगा अपने पास उसका बी और सी का, ए उसमें से एलिमिनेट हो जाएगा, फिर अपन बी और सी का यूज करेंगे, ठीक है। आपको कॉन्सेप्ट लगाना है कि कैसे आपको ये चीज करनी है, ठीक है। तो देखो अब इसको करने के दो तरीके हैं कि आप बारह और साठ बाय सात का एलसीएम लो, बारह एक इंटीजर है, साठ बाय सेवन एक एलसीएम है, सॉरी फ्रैक्शन है, तो उसका एलसीएम लेने के लिए आपको सिक्सटी का एलसीएम लेना पड़ेगा, सिक्सटी और ट्वेल्व का। तो अपन क्या करते हैं, एक सिंपल सा काम करते हैं, टोटल कैपेसिटी हो जाएगा यहाँ पर ट्वेल्व और, अ, सिक्सटी बाय सेवन का एलसीएम सिक्सटी ही हो जाएगा, और, अ, ए प्लस बी की जो एफिशिएंसी हो जाएगी वो हो जाएगी seven sixty divided by sixty by seven. कैसे आया बच्चों, sixty divided by sixty by seven, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सेवन ये आ जाएगा, ये सेवन आया, ठीक है। ए प्लस सी कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, ये हो जाएगा फाइव। दोनों फिल करते हैं बच्चों, तो इन दोनों को अपन माइनस करेंगे तो ए एलिमिनेट हो जाएगा, तो बी माइनस सी कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है बच्चों। और time taken by B minus C कितना हो जाएगा, बी प्लस सी का टाइम कितना हो जाएगा बच्चों यहाँ पर? आ, अब देखो एक चीज ये आपको करने की जरूरत नहीं है, टाइम निकालने की ना आपको कोई जरूरत नहीं है इसके अंदर। आप क्या करो, आपको दे रखा है कि बी और सी का जो एफिशिएंसीज का जो डिफरेंस है ना वो कितना है, टू है। अब यहाँ पर जो मैंने वैल्यू अज्यूम की वन और टू की, अगर मैं इसको फोर और टू कह लूं तो इनका डिफरेंस जो है वो टू ही तो आ जाएगा। तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि एफिशिएंसीज ऑफ बी जो है वो फोर है, एफिशिएंसी ऑफ सी जो है वो आपका कितना है, टू है। और बच्चों ये हमसे पूछ क्या रहे हैं ना, how many hours required filling, how many hours required filling by the pipe B alone. Pipe B का पूछ रहा है, इसकी कोई नीड ही नहीं है, इसको काट दो। तो सीधी सीधी सी बात है, time taken by pipe B, efficiency है सिक्सटी डिवाइडेड बाय आपका बच्चों कितना आ जाएगा, ये फोर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका सीधा सीधा सा फिफ्टीन आवर्स आ जाएगा। ठीक है, देखिए इसके अंदर अपना करेक्ट आंसर आ गया। ठीक है बच्चों, हो सकता है बच्चों क्वेश्चन देखिए बनाते बनाते कभी-कभी ऑप्शंस जो है वो मिसप्रिंट हो जाते हैं या कुछ गलतियां हो जाती हैं, ठीक है, लेकिन मैं आपको क्वेश्चन की गारंटी दे सकता हूँ, क्वेश्चन बिल्कुल सही है, कॉन्सेप्ट बिल्कुल सही है, इसकी मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको गारंटी देता हूँ। और ये परफेक्ट, अ, आपका कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको चीज़ बताई है। ऑप्शंस कभी-कभी मिस्टेक हो जाते हैं, जैसे लास्ट क्वेश्चन के अंदर मिस्टेक था, ठीक है। तो ये चीज़ थी बच्चों, इस तरीके से अपन क्वेश्चंस को करते हैं। बेसिकली मैंने आपको बताया और कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल से क्वेश्चंस है। आपको एफिशिएंसीज कह लो या अमाउंट ऑफ वर्क निकालना होता है किसी भी उसका, देन उसके बाद आपको क्वेश्चन पे प्रोसीड करना होता है, ठीक है। आई होप बच्चों आप लोगों को लेक्चर समझ में आया, ठीक है। पूरे लेक्चर को एक बार दोबारा देखना, कोई भी दिक्कत आए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है, हमसे डाउट पूछ सकते हैं, हम आप लोगों के डाउट्स का रिप्लाई करेंगे, ठीक है बच्चों। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब करें हमारे Sterling Education का चैनल को, और उसके बाद अपन दूसरे वीडियो में, दूसरे वीडियो में मिलते हैं pipesandcisterns की, जहां पर अपन और, अ, ढेर सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। टिल देन बच्चों, थैंक यू।